हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं staad pro verification example series. और आज का वेरिफिकेशन एग्जांपल है नंबर टेन स्पेस फ्रेम। ये एक स्पेस फ्रेम है जिस पर हॉरिजॉन्टल फोर्स और एक मूवमेंट भी लगी हुई है और इसमें हमें एक्सियल फोर्स और मूवमेंट कैलकुलेट करनी है। तो प्रॉब्लम में आपका दिया हुआ है 240 इंच का हॉरिजॉन्टल स्पैन, 120 इंच का इंक्लाइन स्पैन, हाइट 120 और यहाँ पर एक आपका 120 इंच का और हाइट। इस फ्रेम की प्रॉपर्टीज़ गिवन है यहाँ पे और ये एक बुक से लिया है, बुक का नाम और पेज नंबर भी, और इसमें फोर्स दिया हुआ है। मैक्सिमम फोर्स जो आ रहा है एक्सियल फोर्स वो 1.47 किप्स आ रहा है। Moment in Y direction 84 and moment in Z direction 95। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस प्रॉब्लम को। इसकी मॉडलिंग करने से पहले आपको इसको समझना पड़ेगा। दरअसल जितना ये इजी लग रहा है आपको यहाँ से, उतना इजी ये फ्रेम नहीं है। इसको पहले हमें समझना पड़ेगा क्योंकि ये स्पेस फ्रेम है, थ्री डी फ्रेम है। तो इसको समझते देखिए, जो आपको दिखाई दे रहा है फ्रंट व्यू से इस तरह से नहीं है। अगर इसको टॉप व्यू जाए हम, टॉप व्यू में ये लाइन दिखाई देगी इस तरह से, और इसके नीचे जा रही है आपकी, इसके नीचे जा रही है ये वाली लाइन, ठीक है। और आपकी ये लाइन है, ये लाइन हम ऊपर से देख रहे हैं। और अगर आप इस लाइन को देखेंगे, इसको इस लाइन को देखेंगे तो ये लाइन इस तरीके से है, ठीक है। यानी कि ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस टेन फीट है और ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस टेन फीट है, ठीक है। एक बार और इसको समझते हैं। देखिए ये जो आपका, ये तो एक्स एक्सिस में है लाइन और ये है आपका वाई एक्सिस में, पर ये वाली लाइन जो है आपका ये एक्स प्लस जेड है, ये एक्सिस जेड है आपका, जेड एक्सिस, ठीक है। तो इसकी मॉडलिंग बनाते हैं फिर देखते हैं। ये है आपका twenty feet, one two forty inches मतलब twenty feet, ten feet, ten feet, ten feet, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। हर बार की तरह सबसे पहले मैं एक जॉइंट बनाऊंगा, ग्रिड को क्लोज करूंगा, नॉट कर्सर से उस जॉइंट को सिलेक्ट करूंगा और सबसे पहले टेन फीट का वर्टिकल कॉलम बनाऊंगा ट्रांसलेट रिपीट टूल की हेल्प से, Y ten feet link okay, ठीक है। फिर इस जॉइंट को सिलेक्ट करूंगा मैं, ट्रांसलेट करूंगा इसको मैं एक्स एक्सिस में ट्वेंटी फीट, क्योंकि आपको देखिए यहाँ पे ये रहा ट्वेंटी फीट का एक्स एक्सिस में।
तो लिंक किया, ओके किया, इतना हमारा फ्रेम बन चुका है। अगर फ्रंट व्यू से देखें हम इस तरह। अब यहाँ से जो मेंबर आ रहा है नीचे वो जेड डायरेक्शन में भी आ रहा है। देखिए ये हो गई एक्स, ये हो गई वाई, जेड क्या होगी, ये जेड में और एक्स में भी ऐसे जा रहा है, ठीक है। यानी कि ये एक्स में इधर मूव हो रहा है टेन फीट और ये जेड में, अगर आप दोबारा से देखिए इसको, अगर मैं एक्स एक्सिस में सीधा ले जाऊं तो ये यहाँ जाके ट्वेंटी फीट हो जाएगा, ये ऐसे बन जाएगा, ठीक है। यह है आपका एक्स और ये है आपका वाई। अब जो इसका थर्ड मेंबर है वो इस तरह से है, यानी कि ये जेड पे जाके ये मिल रहा है ऐसे, ठीक है, और यहाँ पे ये एक्स पे, यानी टेन फीट टेन फीट, ठीक है। इसको हम कैसे बनाएंगे, देखिए इसको बनाने का एक तरीका है कि अगर मैं इस जॉइंट से, इस जॉइंट से, सॉरी, इस जॉइंट से एक मेंबर बनाऊं टेन फीट का एक्स में, सॉरी जेड में, ऐसे जेड में ऐसे बन जाएगा, और उसको इस जॉइंट को उसके बाद मैं वाई में यहाँ से, यहाँ से मैं वाई में एक्स में सॉरी टेन फीट और दे दूँ उसको, तो ये रेड मेंबर ट्रांसलेट होके ऐसे बन जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे एक मेंबर लिया, इसको ट्रांसलेट किया वाई में टेन फीट लिंक। देखिए और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, इजी तरीके, क्या पता आ, मुझे देख के आपको ही आइडिया आ गया होगा कि इजी तरीका ये बनाने का था, अभी मेरे दिमाग में ये तरीका आ रहा है। तो मैंने क्या किया, अब इस मेंबर को बनाएंगे हम टेन फीट का, डायरेक्शन जेड, टेन फीट लिंक, ठीक है। अब इस जॉइंट पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आता है इसका एक्स ट्वेंटी फीट आ रहा है, इसको कर देंगे थर्टी फीट, ये आ गया। और अब ऐड बीम की हेल्प से हम एक मेंबर यहाँ पे बनाएंगे और इसको हम डिलीट कर देंगे, इसको भी हम डिलीट कर देंगे। तो अब देखिए हमारा इस तरीके से ये स्ट्रक्चर है। टॉप व्यू देखते हो तो इस तरीके से, फ्रंट व्यू देखते हो तो इस तरीके से, और आइसोमेट्रिक व्यू देखते हो तो इस तरीके से, ठीक है। तो इसमें आप जब देखेंगे ये है आपका वाई और ये है आपका एक्स, फ्रंट व्यू में ऐसे दिखाई देगा ये, और ये जा रहा है आपका इस तरह से इंक्लाइन, ठीक है। अब ज़रा प्रॉब्लम में देखते हैं, ठीक है, इस तरह के सही बना हुआ है ये। नेक्स्ट क्या है इसकी प्रॉपर्टी, सपोर्ट यहाँ पे फिक्स है और यहाँ पे फिक्स है, यहाँ फिक्स है और यहाँ फिक्स है, ठीक है। जनरल सपोर्ट फिक्स, ठीक, एक लोड लग रहा है यहाँ पे कितना, ट्वेंटी किप्स का, और एक लग रहा है यहाँ पे वन किप्स का वाई डायरेक्शन में। यह है आपका एक्स और यह है आपका वाई, और एक मूवमेंट लग रही है यहाँ पे, कितनी लग रही है मूवमेंट, वन ट्वेंटी किप्स। ठीक है, तो टू किप्स, वन किप्स, पॉइंट, ये तो जॉइंट लोड है एक्स डायरेक्शन, टू किप्स, वन किप्स वाई और मूवमेंट इन जेड डायरेक्शन। तो लोड, एक डेड लोड बनाते हैं। डेड लोड में हम ऐड करते हैं नोडल लोड, एक एफ एक्स लग रहा है आपका टू किप्स का, ऐड कर लिया। एक लग रहा है वन किप्स का माइनस यानी कि डाउनवर्ड वर्टिकल डायरेक्शन में ऐड कर, साथ में इसके साथ साथ मूवमेंट लगा सकते हैं हम, क्योंकि इसी जॉइंट पे लग रहा है वो, क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट फोर्स भी लग रहा है और यहाँ पे जॉइंट भी लग रही है। ठीक है, और ये जॉइंट क्या है, क्लॉकवाइज। तो कौन सी डायरेक्शन में, एम जेड में कितना लग रहा है एक बार देखते हैं, वन ट्वेंटी इंचेस, सॉरी देखिए यहाँ पे किप्स है किलो पाउंड, पर यहाँ पे इंचेस किलो पाउंड है। ठीक है, तो इसको अगर फीट में करेंगे तो ये आ गया आपका ten feet, ten, ten kilo pound पर फीट। तो यहाँ पे डाल देते हैं माइनस टेन और एफ वाई इतना है, ऐड करते हैं इसको, क्लोज। एफ एक्स को हम लगाते हैं तो ये यहाँ पे लगेगा और ये हमारा यहाँ पे लगेगा। ठीक है, अब मूवमेंट का एरो तो आ नहीं रहा है, अगर हम इसको जूम आउट करते हैं तो देखिए मूवमेंट का एरो इतना बड़ा आ रहा है। इसको कैसे स्मॉल करेंगे, ठीक है, इसको कैसे स्मॉल करेंगे, इसके लिए यहाँ पे जाइए स्केल, स्केल्स में अप्लाई इमीडिएटली, और किसको हमें छोटा करना है यहाँ पे, पॉइंट मूवमेंट को। ये देखिए, ओके, अब देखिए, और इसकी डायरेक्शन क्या है, क्लॉकवाइज। तो ठीक है हमारा ये, ठीक है। अब देखते हैं प्रॉपर्टीज़। प्रॉपर्टीज़ इसने सभी को दिया है, इसका ए एक्स इलेवन है और एटी थ्री है, ये प्रॉपर्टीज़ देनी है हमें। ठीक है, तो जब property define general A X कितना है हमारा इलेवन, ओके, इसने इलेवन जो दिया है वो इंचीज स्क्वायर है, है ना, तो उसको फीट में करेंगे तो कितना आएगा, एक फीट बराबर होता है ट्वेल्व इंचेस, तो अराउंड वन फीट के करीब है, तो eleven divide by twelve point nine one, तो यहाँ पे है हमारा ज़ीरो पॉइंट नाइन वन। उसके बाद एटी थ्री इंचेस, तो eighty three divide by twelve six point nine one, six point nine one. उसके बाद है फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स, तो fifty six divide by twelve four point six, 4.6, ठीक है। इसको ऐड कर लेते हैं क्लोज, और इसको हम अप्लाई कर देते हैं असाइन टू व्यू। लोड लग चुकी है, प्रॉपर्टी लग चुकी है, बस एनालाइज कर देते हैं एक बार। डन। सबसे पहले हम देखते हैं maximum moment in Z direction 95 kips inches, ठीक है। तो बेंडिंग मोमेंट हमने पोस्ट प्रोसेसिंग में गए, डिफ्लेक्शन को हटाया, बेंडिंग मोमेंट लगाया एम जेड, ठीक है। और यहाँ पे result, view value, beam result, केवल मैक्सिमम देखते हैं। तो मैक्सिमम आ रही है 121 और यहाँ पे कितनी आ रही है मैक्सिमम जेड 95, ओके ठीक है। चलो पहले हम और रिजल्ट भी देखते हैं, एम वाई, और अगर हम एम वाई देखते हैं तो मैक्सिमम आ रही है आपकी 69, 84 आ रही है, ओके। अब फोर्स देखते हैं एफ एक्स, एफ एक्स की वैल्यू हमें यहाँ से देखने को, रिजल्ट, व्यू वैल्यू, बीम में मोमेंट हटा देते हैं, एक्सियल फोर्स लगा देते हैं, तो एक्सियल फोर्स आ रहा है 1.28, इसमें कितना आ रहा है 1.4, ओके। अब देखते हैं गड़बड़ कहाँ है। जो मुझे अभी गड़बड़ बीच में समझ में आ गई थी, क्योंकि यहाँ पे क्या है इंचेस की पावर 4, इसको कन्वर्ट कर, कन्वर्ट करना है हमें फीट की पावर 4। तो कैसे करते हैं, क्या हमने सही किया है? टूल में जाएंगे यूनिट कन्वर्टर, और यहाँ पे हम लेते हैं एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया की पावर 4, हमें कन्वर्ट करना है इन चीज़ को फीट में। अगर हम 11 डालते हैं तो देखिए कितना आ रहा है वैल्यू। इसको कॉपी करते हैं और हमारी प्रॉपर्टी कहाँ है, ये रही, यहाँ पे ये इतनी वैल्यू आएगी 0.000530, ठीक है। उसके बाद 83, 83 को कन्वर्ट करते हैं तो 0.00403। उसके बाद 56 को कन्वर्ट करते हैं तो 0.0027, 0.0027, 01, 0.0027, 01। चेंज करते हैं, उसके बाद एनालाइज करते हैं। अब देखते हैं बेंडिंग मोमेंट पोस्ट प्रोसेसिंग में डिफ्लेक्शन को हटाएंगे, बेंडिंग मोमेंट ऑन करेंगे, result value, view value maximum आ रही है 122 और इसमें आ रही है 95। अब चेक करते हैं ई, के ई भी इसमें डिफरेंट है, F two kips P A one twenty inch, ये भी ठीक है। मोमेंट 120 ही लगाया है हमने, एक बार चेक कर लेते हैं।
लोड्स मोमेंट की, ओके मोमेंट की है कीप्स फीट, ठीक है। इसको भी एक बार चेंज करके देख लें। यूनिट कन्वर्टर, हमें मोमेंट करनी है, मोमेंट हमारे पास अवेलेबल क्या है, इंचिस किप्स कितनी 120, और हमें कन्वर्ट करनी है फीट किप्स 10, ठीक है हमारा ये, ठीक है। और हमें एक ई है हमारा थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड है, कितना है ई है हमारा थर्टी थाउजेंड, ठीक है। ये भी हमने चेंज कर दिया है। Data lost, sorry data lost हो गया है किसी वजह से, अभी इसको ओके मैंने इंपोर्ट कर लिए। अब ये हमने चेंज किया है, आप देखते हैं पोस्ट प्रोसेसिंग में इसको हटाएंगे, bending moment, result, view value, sorry bending moment, अब आ रही है 96, ठीक है। और अब एक्सियल फोर्स सबसे पहले एम वाई आ रही है 84, करेक्ट। और एक्सियल फोर्स देखते हैं, result, view value, beam result में से मूवमेंट हटाएंगे, एक्सियल लगाएंगे, एक्सियल आ रही है मैक्सिमम 1.4, 1.47, ठीक है, करेक्ट। तो हमने क्या चेंज किया, एक तो हमने जो कन्वर्ट किया था मोमेंट ऑफ इनर्शिया की यूनिट होती है इंचेस की पावर 4, हमने कन्वर्ट ठीक नहीं किया था, और एक हमने ई चेंज किया, ये दो चीज़ें हमने चेंज की। उसके बाद हमने एनालाइज किया तो हमारा रिजल्ट करेक्ट आ रहा है। तो ये था आपका वेरिफिकेशन, अ, एग्जाम्पल नंबर 10। आज ही मैं 11 भी डालूंगा और 12 भी। उसके बाद सैप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करूंगा, उसके बाद सैप के ट्यूटोरियल डालने स्टार्ट करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, तभी आपको नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। Thank you.